दोस्तों क्या खर्च परने वाला है अठाड़ो सो स्क्यार फिट घर बनाने का बिल्कुल इसमें आपको आइडिया लग जाएगा इस वीडियो के बाद आप समझ जाओ कि हमारे घर में क्या खर्च परने वाला है तो देखो सिमेंट सबसे पहला यहां पर मेटरियल कौन गौन सी लगाएंगी हम जो फिनीश हो जाएगा तो पूरा मेटरियल यहां पर हम बात कर रहा है उसके क्वाइंटिटी कितना लगेगा रेट क्या लगने वाला है एमांट क्या लगने वाला है सिमेंट की अगर हम बात करें तो 774 बैग आपका सिमेंट लग जाएगा एक वोड़ा का दाम भर रहा है 380 रुपिया तो यहाँ पर टोटल खर्च आपका 2,94,120 रुपिया सिमेंट में हो जाएगा उसके बाद हम बात कर रहे हैं श्टिल की श्टिल जो है दोस्तो आपका 4,500 केजी लग जाएगा 75 रुपिया पर केजी के हिसाब से 3,37,500 का श्टिल लग जाएगा 75 रुपिय के हिसाब से 3,37,500 का श्टिल लग जाएगा आगे हम बात कर रहे हैं सेंड की जो आपका बालू है बालू आपका 260 cft लग जाएगा जो कि पर cft 52 रूपया चल रहे में रेडिया में तो उस हिसाब से एक लाख बारह हजार तिनसौ बिस रूपया आपका सेंड में पर जाएगा ठीक है क्योंकि हम सेंड को सेंड को सेंड को सेंड इम आपते हैं इसलिए 260 cft यह आएगा उसके आता है दोस्तों इस टोन या पत्थर या एग्रिगेट या गिट्टी बोल लो तो यह 2412 CFT आता है ठीक है ठीक है ठीक है 2412 CFT आएगा जो कि 50 रुपिया पर CFT लगने वला है तो एक लाख 20,600 रुपिया का आपका यहाँ पर गिट्टी लग जाएगा अगला हम बात कर रहे है ब्रिक्स का ब्रिक्स कितना पर जाएगा तो यह जो है इटा आपका ब्रिक्स 13,140 ब्रिक्स लग जाएगा जो कि 8 रुपिया के रेट के हिसाब से एक लाख पांच हजार एकसोफीन रूपिया का ब्रिक्स आ जाएगा आगे हम बात कर रहे हैं टाइल्स की जो की 1260 स्कुार्ट फीट आपका टाइल्स लग जाएगा तो 1260 स्कुार्ट फीट टाइल्स का पाइंटालेस रूपिया रेट के हिसाब से 56,700 रुपिया का टाइल सा जाएगा आगे हम बात करें कलर का कलर जो है 200, 16 लिटर लग जाएगा एक लिटर कदाम 2800 रुपिया पर रहा है 250 रुपिया तो यहाँ पर उस इसाब से 54,000 रुपिया का कलर लग जाएगा आपके घड़ में विंडो, डोर, प्लम्बिंग, बिजली का काम यह सब लेके आपका हम मान के चलना है कि 120 रुपिया में हो जाएगा क्यों कि यह सब का रेट काफी ज़्यदा फ्लेक्ट्ट करता है तो लोग अपने हिसाब से थोरा कम दाम में भी लेके चलते हैं इसलिए फिर कुछ लोग है जो थोरा से ज़्यादा है भी लेके चलते हैं इसलिए हम यहाँ पर हम मान के चलना है कि 120 रुपिया तक में आपका हो जाएगा बीश नहीं तो 150 रुपिया अंदर में आपका कम्प्लेट हो जाएगा ठीक है दुथरा बोत दुथर रेट का फ्लेक्ट्याशन होता है लेवर का अगर बात करें तो यह 350 रुपिया पर स्क्वार फिट के हिसाब से आपको फुनिस करके जितना भी मेटरियल है यह आपके घर में लगा के फुनिस करके जो कि आपका रेट लेगा तो यह आपका 6,30,000 रुपिया आपका ले लेगा मिस्टिरी ठीक है लेवर मिस्टिरी जो होता है उसके बाद हम बात करें इंजिनियर इंजिनियर कितना ले लेगा तो 800 square feet के लिए 36,000 रुपिया इंजिनियर ले लेगा टोटल खर्च की अगर हम बात करें तो 18,66,360 रुपिया टोटल खर्च आपका पर जाएगा 800 square feet घर बनना देमें जो कि 18,00,000 से लेकि यह 19,00,000 तक जा सकता है ठीक है? उसे ज्यादा नहीं जाएगा 19,00,000 तक जा सकता है यह हम on an average rate बताया हूँ जो कि आपका इस rate तक में काम हो जाएगा थोड़ा बोट rate का variation होता है क्योंकि यह statewide यह change होते रहता है तो बागी कैसा लगा? वीडियो कॉमेंट करके बताना अगर आइडिया लग गया है तो लाइक करते हैं